Welcome back एक न्यू वीडियो गाइस। तो आज इसी वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आज का बाजार का क्या हलचल था और मार्केट जो बजट अभी तक कम्प्लीटली मतलब डिसाइड नहीं हुआ कौन सा मोड लेके जाएगा, क्योंकि ट्वेंटी थर्ड मतलब ट्वेंटी थ्री को बजट रिलीज़ होने वाला है। कौन सा कौन सा सेक्टर पे ज़्यादा गवर्नमेंट्स फोकस करेंगे तो उसके ऊपर मार्केट का मूवमेंट होगा बा गिरावट भी आ सकता है। ऐसे जो सेक्टर है जिसके ऊपर गवर्नमेंट अगर फोकस नहीं किया तो मार्केट गिर, गिर भी सकता है। अगर आप पिछले अगर जो इवेंट था जैसे कि इलेक्शन का था, इलेक्शन का न्यूज़ के पहले इतना मार्केट के अंदर बूस्ट आया, इतना बूस्ट आया तो मार्केट ऊपर चला गया, फिर देखो नीचे इतना गिर गया, उसके बाद रिकवर करने के लिए टाइम नहीं लगा। लेकिन इसी टाइम का मौका का फ़ायदा हम लोग को लेना चाहिए, मिस नहीं करने का। लेकिन आज इसी वीडियो में हम लोग बात करेंगे Sensex, Nifty, bank Nifty, mid cap actually क्या हलचल चल रहा है, उसके साथ साथ ऐसे कुछ स्पेसिफिक stock जिसके बारे में हम लोग फोकस करेंगे फॉर न्यू स्विंग ट्रेडर, जो लोगों ने न्यू मतलब एंट्री करने के लिए चाह रहा है, कुछ प्रॉफिट बनाने के लिए चाह रहा है, तो प्रॉफिट तो मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा कितना प्रॉफिट हो रहा है कितना नहीं होगा, कब एंट्री करोगे, लेकिन फॉर एजुकेशनल पर्पस आपका इसी सिचुएशन में एंट्री करना चाहिए कि नहीं चाहिए। अच्छा, सबसे पहले पहले बता देता हूँ आज का मार्केट का क्या हलचल है। देखो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, पहले हफ पे हम लोग को लगा था जे मार्केट का, मार्केट के अंदर जैसे कि काल था, काल प्रॉफिट, प्रॉफिट तो बुकिंग नहीं था कल के अंदर, मार्केट के अंदर पॉजिटिविटी था। तो आज अगर देखो मार्केट पहले तो एक पॉजिटिविटी में था, अच्छा पोजीशन में था, धीरे धीरे मार्केट इतना करेक्शन आया, यहाँ पे देख पा रहे हो सेंसेक्स नियर अबाउट 738.81 माइनस पे क्लोज दिया। निफ्टी है देखो वन परसेंट का करेक्शन आ गया, तो नियर अबाउट 269.95 पॉइंट का माइनस पे क्लोज दिया। तो यहाँ पे बैंक उतना भी गिरा जितना सोचा था, ज़्यादा गिरा नहीं है। बैंक का बैंक का जो ग्राफ्स है ऐसे कंसोलिडेशन हो रहा है, लेकिन अगर गिरेगा ना बहुत काफ़ी तगड़ा गिर सकता है। लेकिन इसी टाइम में अगर for news for beginner, beginner के लिए अगर बताऊं, आप जो जो stock मैं बता रहा हूँ वही stock को जस्ट ऑब्जर्वेशन पे रखें, मौका देख के फायदा लिए। ओके, तो जैसे कि मार्केट काफ़ी गिरने, गिरना स्टार्ट हो गया। ओके, जब मार्केट होल्ड करेंगे वो अच्छा न्यूज आएगा और अच्छा stock आपको सही जो लगेगा वहाँ पे एंट्री करने का। लेकिन हम लोग को पता है टॉप पे कभी भी नहीं बाई करने का। ओके, मार्केट जो डिस्काउंट पे बाई करने का, मतलब मार्केट जो आ, आ, जैसे कि प्राइस फॉर एग्जांपल 500 का प्राइस है, अगर यहाँ पे 400 में जो प्राइस मिल रहा है तो हम लोग को 400 वाला लेंगे ना, तो प्रॉफिट तो होगा ना। तो इसीलिए टॉप पे नहीं बाई करने का। ओके, आ, यहाँ पे टॉप पे कभी भी बाई मत करो, मार्केट जब करेक्शन होगा तभी बाई करने का। अभी थोड़ा सा इंतजार करो और ऑब्जर्वेशन पे रखो। अगर आपके पास कैपिटल है, कैपिटल इकट्ठा करके रखो। अगर मार्केट भी ऊपर भी चला गया ना, अफसोस नहीं लेने का, फिर मार्केट आएगा ना। तो क्योंकि मार्केट के अंदर अभी वॉलेटिलिटी मूवमेंट चल रहा है, मार्केट किधर जाएगा अप डाउन किसी को नहीं पता है। ओके, यहाँ पे कोई रिसर्च एनालाइज भी बोल नहीं सकते मार्केट का मूवमेंट क्या हो सकता है। जस्ट मार्केट को हम लोग प्रेडिक्शन कर सकते हैं किधर मार्केट जाएगा। ओके, जिसके वजह से तुम सुनोगे और एंट्री कर दोगे तो फंस जाओगे पूरा। ओके, तो इसीलिए ये चीज़ तो मैंने पहले बता दिया, तो आप जस्ट सब्र रखें और इंतजार करें। अभी हम आप लोग को दिखाएंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी का क्या एक्चुअली ग्राफ्स जो है आ, उसके ऊपर दिखाएंगे क्या मूवमेंट चल रहा है, और उसके साथ साथ ऐसे पाँच सात stock के बारे में आपको ऑब्जर्वेशन पे रखेंगे। वो stock अगर आपके पास पेपर और बुक्स है उसको नोट बना लीजिएगा और वही stock को ना ऑब्जर्वेशन पे रखें, ओके, वॉच लिस्ट पे रखें। यही मार्केट करेक्शन आएगा वहाँ पे एंट्री करने का, राइट। देखो यहाँ पे देखो ये निफ्टी निफ्टी बैंक है, यहाँ पे देख पा रहे हैं वन डे का कैंडल पे मैंने सेट किया। देखो निफ्टी बैंक जो है यहाँ पे लास्ट स्टॉप यहाँ पे लगाया था, उसके बाद देखो कुछ दिन से इसी चैनल के अंदर ही है, चैनल से बाहर नहीं जा रहा है। ओके, जब तक चैनल के बाहर नहीं जाएंगे तभी अच्छा खासा मूव देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो मार्केट के अंदर जो ये इलेक्शन के बाद देखो ये जो कंडीशन था काफ़ी पॉजिटिव में गया, इसको क्लीन कर लेता हूँ। उसके बाद ना मार्केट नीचे ना डाउन उतना ज़्यादा खास नीचे नहीं आया, यहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा है इसी पेज पे, और मार्केट नहीं ऊपर जा रहा है नहीं नीचे आ रहा है। अगर मार्केट बैड न्यूज़ के वजह से करेक्शन अगर होगा, पहला नंबर जो टारगेट है यहाँ पे देखो सेलिंग साइड पे, अगर जो लोगों ने एफ एन ओ में काम कर रहे हैं तो लोग के लिए क्या होता है, एक चीज़ बता दूँ, मार्केट ना अप ट्रेंड में जाने के लिए टाइम धीरे धीरे लगता है, ऊपर ऊपर धीरे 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 करके, लेकिन जब डाउन फेज में होता है ना वो धीरे धीरे नहीं आता है, तुरंत आ जाता है। ओके, बहुत फास्ट होता है। जो लोगों ने एफ एन ओ कर रहे हैं उन लोग के लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट साइट रहेगा, क्योंकि वॉलेटिलिटी जितना रहेगा वो लोग ज़्यादा प्रॉफिट अच्छा कमा सकता है, लेकिन रिस्क भी उतना ज़्यादा है। ओके, जो लोगों ने, मैं यहाँ पे बात करूँ swing trading के लिए stock के बारे में, लेकिन ये पहला टारगेट हो सकता है। सेकंड टारगेट ये जो लेवल है ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, मैं चाह रहा हूँ मार्केट थोड़ा सा करेक्शन हो, नीचे आए तभी मज़ा आएगा। जब ये नीचे आएगा ना, नीचे आएगा, नीचे आने के बाद तभी एंट्री करने का। अच्छा, जो लोग जो लोग के पास ऑलरेडी stock पहले से है, आप कभी भी यहाँ पे लॉस पे बुक नहीं करें, उसी stock को ऑब्जर्वेशन पे लगे रखें। अगर आप जो stock में इन्वेस्ट किया, अगर वो stock लार्ज कैप है, अच्छा stock कंपनी है, तभी होल्ड करके रखें ना, क्यों जल्दबाजी है। तो मार्केट के अंदर एक करेक्शन कुछ दिन के लिए है, फिर मार्केट ऊपर जाएगा और आपका जो लॉस है ना, लॉस से निकालने का नहीं। ओके, लेकिन ऐसे एक कंपनी में आप इन्वेस्ट किया, ऐसे एक stock के अंदर इन्वेस्ट किया, जो stock उसका जो फंडामेंटल एनालिसिस देखे, क्या उसका बैड न्यूज आ रहा है उसका, जिसके वजह से वो नॉर्मल सिचुएशन में देखो ओवरऑल मार्केट आज का टाइम में गिर रहा है, सभी stock गिर रहा है, मतलब कोई भी stock लो वो गिरेगा नॉर्मल के वजह से। अच्छा, मतलब मार्केट के अंदर एक अच्छा पॉजिटिव न्यूज़ है, फिर भी वो stock गिर रहा है, तो वो stock के अंदर कुछ गड़बड़ है, उसको ऑब्जर्वेशन पे रखना पड़ेगा, डिसीजन से आप निकाल निकालना चाहिए। ओके, नहीं तो नॉर्मल सिचुएशन में सभी stock जब गिर रहा है और आपका stock भी उसी टाइम में गिर रहा है तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है। ओके, तो ये सीन। और अच्छा, लास्ट जो हो सकता है बैंक जो गिरेगा ना, बहुत काफ़ी गिर सकता है, ये जोन काफ़ी इंटरेस्टिंग जोन है। यहाँ पे देखो आ, देखते हैं let's see क्या होता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे निफ्टी देखेंगे। देखो निफ्टी का एक्चुअली क्या हलचल, देखो यहाँ पे निफ्टी कंटिन्यूअसली हम लोग को देखने के लिए नहीं मिला। यहाँ पे देखो रेट तो बना रहा है, इसी फेज में रेट बनाया, लेकिन कोई ना कोई रेट बनाया फिर ऊपर चला गया।
फिर उसके बाद देखो ग्रीन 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 ग्रीन, फिर से थोड़ा थोड़ा रेड हल्का हल्का करके मार्केट ऊपर जा रहा है। लेकिन एक भी कैंडल हम लोग को एक बेरिश कैंडल नहीं देखने के लिए मिला जो मार्केट के अंदर करेक्शन आया, near about two percent one percent नीचे करेक्शन नहीं आया। लेकिन अगर आज तुम देखोगे ये जो कैंडल है, देखो यहाँ पे देखो ये बेरिश रेड कैंडल बनाया तो मार्केट के अंदर तगड़ा सेलिंग आया और प्रॉफिट बुकिंग आ रहा है। जैसे कि mid cap and small cap के अंदर काफ़ी स्टॉक यहाँ पे सेलिंग हो रहा है, प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है, क्योंकि ये जो अभी बजट डिक्लेरेशन होने वाला है उससे पहले लोग सभी लोग प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, फिर दोबारा एंट्री करेंगे। तो इसी फेज में आपको सब्र रखना पड़ेगा और जो स्टॉक मैंने बताऊंगा वो स्टॉक को ऑब्जर्वेशन रखें। और आपके पास अगर अच्छा स्टॉक है तो अभी एंट्री मत करें, जब मार्केट करेक्शन फेज में आएगा, अच्छा कंसोलिडेशन हो जाएगा, मतलब स्टेबलाइजेशन होगा, वोलेटिलिटी कम हो जाएगा, तभी एंट्री करने का, ओके, क्योंकि प्रॉफिट अच्छा खासा मिलेगा और रिकवर भी अच्छा खासा होगा, ओके। तो अभी हम लोग देख लेते हैं कुछ ऐसे स्टॉक है। देखो जो जो स्टॉक मैंने बता, ब-, बताऊंगा just for educational purpose observation पे रखे, लेकिन उसके ऊपर कोई प्राइस एक्शन के बारे में नहीं बताऊंगा, जस्ट स्टॉक के बारे में बताऊंगा। मेरे को ठीक लगा क्योंकि ये वीडियो के ऊपर ब-, बताने बताने के लिए जाऊंगा, इतना स्टॉक काफ़ी टाइम लग जाएगा। देखो पहला जो स्टॉक मैंने H D F C bank से शुरू कर रहा हूँ। देखो H D F C bank बहुत ही इंटरेस्टिंग, अ, बैंक है। तो यहाँ पे देखो मार्केट, अगर तुम यहाँ पे देखोगे, मैं माउस से हाई से अगर देखते हैं near about, near about ten, uh, ten point one three percent का माइनस पे ऑलरेडी करेक्शन हो चुका है। तो देखो हाई से, अ, टेन पॉइंट नीचे आ चुका है, लेकिन कोई सोच रहा है, इसको और बड़ा, बड़ा कर लेता हूँ, कोई सोच रहा है ये मार्केट इतना गिर चुका है, ये स्टॉक और नहीं गिरने वाला है, तो यहाँ पे एंट्री कर लेते हैं। बिल्कुल नहीं करने का। ये चीज़ मैंने भी कभी भूल किया था, गलत किया था। मार्केट जब स्टेबल हो जाता है और कंसोलिडेशन होने लगता है और मार्केट के अंदर एक बुलिशनेस दिखाई देता है, तभी एंट्री करने का, ओके। अभी एक न्यूज है, अभी मे-, मेरे को लगता है ये जो जोन है ना, ये जोन पे अगर आएगा तो मैं यहाँ पे बाई करूँगा, ओके। ये जोन भी ब्रेक करके थोड़ा सा नीचे आ सकता है, फिर उसके बाद नीचे ऊपर जाएगा। और एच डी एफ सी आपको पता है, एच डी एफ सी जो बैंक है ना, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बैंक है। ये बैंक, आ, आप देखा पहले जो सिचुएशन में इसका बैड न्यूज़ था, कितना का, आ, मतलब नेगेटिव में था, उसके बाद करेक्शन होके कौन सी लेवल पे आ गया देखो। तो इसलिए एच डी एफ सी bank को ऑब्जर्वेशन पे रखे, आ, सही जगह पे एंट्री करने का। आ, अगर मैं बोलूँ तो मैं यहाँ पे एंट्री नहीं करूँगा। अच्छा, और एक चीज़ बता देता हूँ, आ, मैं जो स्टॉक बता रहा हूँ इसी स्टॉक के अंदर मैं भी यहाँ पे एंट्री करूँगा, लेकिन जब एंट्री करूँगा मेरा जो यूट्यूब चैनल है वहाँ पे मैं पोस्ट कर दूँगा, ओके, जो स्टॉक के अंदर एंट्री कर रहा हूँ। मेरे पास तो कैपिटल बहुत कम है, आ, कैपिटल ज़्यादा नहीं है, जितना कैपिटल है आ, उसके अंदर एंट्री करेंगे, ओके। तो नेक्स्ट जो स्टॉक हम लोग एक एक करके देखेंगे, जैसे कि यहाँ पे देखो पहला नंबर जो स्टॉक है, सेकंड नंबर स्टॉक है अशोक लेलैंड, तो ये भी करेक्शन फेज में आया, इसको ऑब्जर्वेशन पे रखे।
नेक्स्ट जो है भेल, देखो भेल इंडस्ट्री ऊपर हाई लगाया था, हाई लगाने के बाद नीचे यहाँ पे करेक्शन हो रहा है और माइनस पे चल रहा है, कुछ ही दिन से माइनस पे हो रहा है, इसको ऑब्जर्वेशन पे रखे। कोल इंडिया देखो, यहाँ पे कोल इंडिया काफ़ी अच्छा स्टॉक है, तो यहाँ पे हाई लगाया था, जो लोगों ने यहाँ पे बुक किया था मतलब एंट्री किया था, कोल इंडिया के अंदर प्रॉफिट बनाया, ओके, और अभी सेलिंग प्रेशर में आ रहा है, इसको ऑब्जर्वेशन पे रखे वो कितना दूर जा रहा है। अगर कोल इंडिया ज़्यादा गिर जाता है ना तो यहाँ पे एंट्री करना है, कोल इंडिया का मैं प्रेफर करूँगा, क्योंकि कोल इंडिया के अंदर क्योंकि ये अच्छा खासा स्टॉक है और ज़्यादा दिन नहीं नीचे गिरने वाला है, ओके। और नेक्स्ट जो है एनटीपीसी, सबको पता है एनटीपीसी काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टॉक है, लेकिन तीन दिन से लगातार गिर रहा है। एक सडनली एक हाई हाई तो नहीं लगाया, नेक्स्ट हाई को ब्रेक नहीं किया था, मतलब जो पहला हाई जो था उसको ब्रेक नहीं किया, उसका आसपास से घूम के आ गया, तो इसको ऑब्जर्वेशन पे रखे। नेक्स्ट नेक्स्ट जो है ये ये जो जी पी पी है ये पोर्ट के बारे में है, गुजरात पोर्ट है। तो ये जो स्टॉक है ना, अब मैंने सुना था जो बजट के बारे में ज़्यादा फोकस दे रहा है पोर्ट के ऊपर, ओके, तो इसीलिए ये स्टॉक यहाँ पे देखो हाई लगाया था कुछ दिन पहले, उसके बाद लगातार गिरने जा रहा है, तो इसको ऑब्जर्वेशन पे रखे। मे बी ये स्टॉक ऊपर जा सकता है, तो अगर सही जगह पे अगर एंट्री करे तो अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट बना सकता है। लेकिन मेरा जो टारगेट रहता है फाइव परसेंट का टारगेट रहता है, उतना एनफ है, five to six percent enough, okay. उसके साथ साथ जो इंटरेस्टिंग जो स्टॉक है हिंदलको, काफ़ी अच्छा कंपनी है, ये कंपनी नीचे नहीं गिरता है, लेकिन ये कंपनी ऊपर जाके यहाँ पे प्रॉफिट मैंने बनाया था, आपको दिखाया था, इसके ऊपर वीडियो बनाया था, काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट था। तो ये नीचे काफ़ी लंबी गिर चुका है, इसको ऑब्जर्वेशन पे रखे, यही अच्छा पोजीशन में जाएगा, कंसोलिडेशन होगा और सपोर्ट ले लेगा, वहाँ पे एंट्री करने का अच्छा स्टॉक है। और नेक्स्ट जो स्टॉक है गेल, आ, इसको थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन रखे, मैं बोलूँगा इसी लेवल पे तो इसको बाई नहीं करने का। हिंदाल्को, जी पी पी एल और H D F C bank, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टॉक है। उसके बाद जे एस डब्ल्यू स्टील, ये काफ़ी गिर चुका है, यहाँ पे इसको ऑब्जर्वेशन पर रखें। नेक्स्ट जो स्टॉक है काफ़ी interesting stock Tata steel. Tata steel अच्छा स्टॉक है, उसका जो वैल्यू है देखो यहाँ पे अगर देखोगे हंड्रेड फिफ्टी सेवन रुपीज़ है, तो आ, इसका पर शेयर का जो प्राइस है बहुत कम है, यहाँ पे कम कैपिटल में ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हो, ओके। तो इसको गिरने दो, कितना दूर जा रहा है। आ, बहुत लोग के पास ये, ये स्टॉक ऑलरेडी होल्डिंग पे है और ये जो मार्केट का जो न्यूज आ रहा है ना, जिसकी वजह से आ, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है, ओके, इसको ऑब्जर्वेशन पे रखिए। तो कुछ स्टॉक मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो ये पूरा पूरी समरी मैंने ऑलरेडी बता दिया, आ, जो मार्केट का जो न्यूज आने से पहले आपको क्या करना चाहिए, ओके। तो आ, इसी वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thanks for watching.